Hi everyone, welcome to ziva with mom com channel. मैं कीर्ति मिश्रा। आज हम आपसे बात करेंगे कि कमर की जो प्रेगनेंसी के बाद कमर में जो चर्बी जमा हो जाती है, हमारे जो टायर्स जमा हो जाते हैं या फैट जमा हो जाते हैं, जिन्हें हम नॉर्मल भाषा में टायर्स कहते हैं। एक टायर, दो टायर, किसी किसी के तीन टायर, किसी का बड़ा टायर, किसी का छोटा टायर, ऐसे जो चर्बी जमा हो जाती है हमारे belly fat में, उससे हम कैसे निजात पाएँ और उससे हम कैसे दूर करें और अपना वज़न कैसे कम करें। तो चलिए समय नहीं गंवाते और हम इस टॉपिक पे चर्चा करते हैं आज आप सबसे। होता क्या है, जब हम कोई भी खाना खाते हैं या कोई भी हम इनटेक करते हैं किसी प्रकार के dry fruits, fruits, soup, vegetables या जो भी जिसमें कि कार्बोहाइड्रेट्स का मात, की मात्रा होती है या फैट की मात्रा होती है, शुगर कंटेंट होते हैं, तो वो सब जाके अगर हमारा शरीर उतना फिज़िकल वर्क नहीं कर पाता तो वो सब जाके हमारे सबसे पहले पेट में जमा होते जाते हैं। पेट की चर्बी जो जमा होती है वो सबसे पहले जमा होती है और सबसे बाद में निकलती है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि सबसे बाद में पेट की चर्बी या belly fat की चर्बी हमारी जाती है और जमा सबसे पहले यहीं पे होती है। तो जब हम खाना खाते हैं ना, तो खाना खाने के बाद में जब हम उतना एनर्जी जितना हमको लेना होता है वो तो बॉडी हमारी एनर्जी ले लेती है, उसको जो उसके बाद जो हमारा फैट जो हमने इंटैक्ट किया था या जो हमने कार्बोहाइड्रेट, शुगर या जो भी खाना होता है वो शुगर में कन्वर्ट होता है लास्ट में जब पचता है। तो ये साइंटिफिक प्रोसेस होती है। ये अगर हम नॉर्मल भाषा में बात कर रहे हैं तो नॉर्मल भाषा में ही हम आपको समझाते हैं। तो जब शुगर में लास्ट में कन्वर्ट होती है तो वो शुगर भी जमा होती है और जो फैट हमारा कंटेंट होता है, घी होता है या तेल होता है, जो भी उस सब्जी का या सलाद का या दाल का, फ्राई का या घी हम फॉर्म में लेते हैं, तो कहीं ना कहीं वो बैड फैट के रूप में जाके या कोलेस्ट्रॉल के रूप में वो जमा होता जाता है। जब वो जमा होता है तो हम फिज़िकल वर्क उतना नहीं करते। जनरली सब कहते हैं कि नहीं अरे हम तो दिन भर चलते हैं, दिन भर काम करते हैं, बट ऐसा नहीं होता। स्ट्रांगली जो फिज़िकल वर्क होता है, जो हमारा फैट बर्न करता है, वो फिज़िकल वर्क हम ज़्यादा ना करने के कारण से वो हमारे सराउंडिंग पेट के चारों तरफ पे जमा होता जाता है। तो इसे हम निकालें कैसे, तो चलिए बात करते हैं। इस प्रोसेस को बनाने में या इस, इस ये ग्रीन tea के जैसा ही होता है और ये tea हम अर्ली मॉर्निंग खाली पेट लेते हैं। इस tea से बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होता है आपको फैट लॉस करने में या belly fat घटाने में। इससे belly fat तो घटेगा ही घटेगा, साथ में इंचेस भी लॉस होंगे और इंचेस लॉस होने के साथ साथ में आपकी फेस का एरिया, आर्म्स का एरिया प्लस आपके belly fat का एरिया, ये सभी धीरे धीरे से इंचेस में लॉस होना शुरू कर देते हैं।
इंचेस में लॉस होने के बाद फिर धीरे धीरे weight loss होता है। कभी कभी किसी का पहले weight loss हो जाता है थोड़ी सी एक दो किलो, उसके बाद फिर इंचेस लॉस, वेट किसी भी प्रोसेस से आप weight loss करेंगे तो सबसे पहले आपका एक दो किलो weight loss होगा, उसके बाद जो आपकी बॉडी का एक्सेस वाटर जमा होता है वो धीरे धीरे निकलता है और इंच लॉस होना शुरू होते हैं। तो कभी कांस्टेंट हो जाए वेट ना कि वेट इतना हमारा दो किलो घट के या तीन किलो घट के कांस्टेंट हो गया तो घबराना नहीं है। उसके साथ साथ में इंच लॉस होने लगते हैं तो आप इंच भी अपना ध्यान दीजिए कि हमारे जो इंचेस है वो भी हमारे लॉस हो रहे हैं। तो चलिए इस tea को बनाने की आज प्रोसेस देखते हैं और कौन-कौन से इसमें कंटेंट हम डालेंगे या कौन-कौन से हम इंग्रेडिएंट्स डालेंगे या कौन-कौन से हम इसमें चीज़ें लेते हैं वो बनाने में, वो हम आपसे इस बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहला आता है हमारा इसमें जीरा। जीरा आयुर्वेद में बहुत ही इम्पोर्टेंट काम करता है फैट लॉस में और इम्यूनिटी पावर बढ़ाने में। जीरा कई रोगों से आपको छुटकारा दिलाने में मदद करता है और जीरे में कफ, वात, पित्त तीनों को समान स्तर पर लाने का काम करता है या समान स्तर पर लाने के तीनों का गुण पाया जाता है। एक शोध के अनुसार जीरे में थाइमोक्विनोन पाया जाता है जो कि शरीर में मौजूद फ्री रेडिकल्स तत्व जो होते हैं उनको नष्ट करने की प्रोसेस करता है या उनको नष्ट करता है, जिससे कि शरीर में जो भी विषाक्त तत्व होते हैं उन सबको वो हटा के बाहर कर देता है यूरिन के माध्यम से। और उन तत्वों को नष्ट होने के बाद जब आपका शरीर विषाक्त तत्वों से नष्ट हो जाता है या विषाक्त तत्व हट जाते हैं तो हमारा वजन घटने में बहुत ही इम्पोर्टेंट सहायक होता है जीरा, या हमारा वजन घटना तब चालू हो जाता है। जब तक हमारे शरीर में विषाक्त तत्व होते हैं तब तक हमें कोई भी दवाइयाँ फ़ायदा नहीं करती हैं ज़्यादा, या कोई भी हमें फिज़िकल वर्क या कुछ भी किसी भी तरह से करते हैं ना, तो जब तक हमारे अंदर गंदगी भरी होती है तो वो नहीं निकलती ना, तब तक हमें कोई अच्छी चीज़ें अगर हम कितना भी इंटेक कर लें वो फ़ायदा नहीं करती। तो सबसे पहले हमारी बॉडी को डिटॉक्स करना होता है, या हमारी बॉडी से जितने भी विषाक्त तत्व तो भरे हुए हैं उन सबको हमें निकालना होता है। तो जीरे का ये प्रमुख कारण होता है, जीरे का प्रमुख गुण होता है, सॉरी। जीरा बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। जीरे में डायबिटिक लक्षणों से भी लड़ने की क्षमता पाई जाती है और डायबिटिक लक्षणों को भी जीरा कम करता है। आप खाली जीरा का पानी भी कभी सुने होंगे किसी से कि आप जीरा का पानी पी लीजिए या रात में भिगो दीजिए, सुबह पी लीजिए। तो चलिए फिर भी हम जीरा तो सिर्फ जीरा होता है, लेकिन ये जो weight loss की आ, हम रेमेडी बना रहे हैं या tea बना रहे हैं, इसमें कई और ऐसे तत्व हैं जो और भी शरीर को फ़ायदा करते हैं, ख़ासतौर से प्रेगनेंसी के बाद। तो ये हो गया जीरा के गुण। जीरा हमें संक्रमण से लड़ने में बहुत मदद करता है। हमारी बॉडी में अगर कोई संक्रमण हो रखा है या किसी प्रकार का भी आ, हमें संक्रमण होता है, सर्दी, जुकाम, बुखार या किसी भी तरह से, तो उसमें लड़ता, उसमें जो लड़ने के गुण पाए जाते हैं या जो हमारी आरबीसी लड़ती हैं उन बुरे बैक्टीरिया से, तो उसको बढ़ाने में मदद करता है, उसको स्ट्रॉन्गनेस देने में मदद करता है। अगला इंग्रेडिएंट है हमारा अदरक। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो कि आपके चेहरों की झुर्रियाँ भी कम करता है, चेहरे की जो ग्लो होता है वो भी लाता है, दर्द में बहुत फ़ायदा करता है अदरक। किसी को अगर माइग्रेन की समस्या होती है, माइग्रेन की समस्या कभी-कभी आप देखे होंगे ना, सर बहुत भारी सा रहता है या दर्द होता है तो अपन कहते हैं अदरक वाली चाय पी लो, सर हल्का हो जाएगा। और होता भी है ऐसा, अगर हमने अदरक वाली चाय पी ली तो सर दर्द हमारा लगभग लगभग बंद हो जाता है, दर्द होना। तो क्यों होता है? इसीलिए अदरक में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो आपके माइग्रेन में या सर के दर्द में भी फ़ायदा करते हैं। जो अदरक का रस होता है या अदरक के गुण होते हैं वो हमें ब्लड क्लॉटिंग नहीं होने देते, या हमारे शरीर में, हार्ट में या, या किसी भी पार्ट में हमारे ब्लड क्लॉटिंग नहीं होने देते और ब्लड को हल्का सा पतला रखता है। कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रण कर, नियंत्रित करता है अदरक। अदरक किसी भी प्रकार का शरीर का दर्द, खासतौर से प्रेगनेंसी के बाद अगर हमारी बैकबोन में या कमर में दर्द होता है तो उस दर्द से ये राहत दिलाता है अदरक या अदरक का रस। ये अदरक के बहुत ही इम्पॉर्टेंट गुण होते हैं। हमारा इंग्रेडिएंट है तेज पत्ता या बी लीफ। बी लीफ या तेज पत्ता हमारे घर में मसाले में भी यूज़ होता है। ये सबके घरों में ये सभी जितने भी हमारे ये चाय के सभी पदार्थ हैं, ये सभी सभी के घर में पाए जाते हैं। तो तेज पत्ता, तेज पत्ता हमें जो श्वसन तंत्र हमारा होता है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, कुछ ऐसा होता है कि फेफड़े में फंगल इन्फेक्शन या इन्फेक्शन होता है, उसको हटाने में ये बहुत सहायक होता है। तो तेज पत्ता आपको श्वसन तंत्र को अच्छा रखने में बहुत सहायक होता है। कैंसर से लड़ने के गुण भी इसमें पाए जाते हैं। जो कैंसर के बैक्टीरिया होते हैं या कोशिकाएं जो होती हैं उनको ख़त्म करने में ये सहायक होता है। तो आप इसे अगर पहले से भी लेते रहेंगे तो अगर थोड़ी सी भी कुछ इन्फेक्शन होता है तो उससे आपको निजात मिल सकती है, यह भविष्य में नहीं हो सकता, ऐसे गुण इसमें पाए जाते हैं। तो आप इसमें तेज पत्ता ले, ले सकते हैं। फंगल इन्फेक्शन को कम करने का काम करता है तेज पत्ता। हमारी बॉडी से जो एक्सेस वाटर होता है, जैसे कभी-कभी सूजन होती है हमारी बॉडी में, तो हमारी बॉडी में एक्सेस वाटर के कारण से होती है। तो तेज पत्ता में एक गुण ऐसा पाया जाता है जो एक्सेस वाटर को यूरिन के थ्रू निकालता है और आपकी बॉडी की सूजन को कम करता है। नेक्स्ट है नींबू। नींबू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो फैट कटर के नाम से भी जाना जाता है और ये आपकी हड्डियों को मजबूती प्रदान करता है, दांतों को मजबूत प्रदान कर, मजबूती प्रदान करता है और विटामिन सी आपके चेहरे के झुर्रियों को भी कम करती है और आपके चेहरे में चमक लाती है।
और नींबू फैट कटर के नाम से भी जाना जाता है। ये आप गर्म पानी के साथ अगर पीते हैं तो ये फैट को भी कम करता है या फैट को गलाता है। नेक्स्ट है शहद। शहद अगर किसी को शुगर है तो शहद को स्किप कर सकते हैं आप, और अगर शुगर नहीं है आपको तो आप अपनी इच्छा अनुसार अगर आपको मीठा हल्का पसंद है तो आप शहद ले सकते हैं, नहीं पसंद है तो थोड़ी सी ले सकते हैं, लेकिन अगर शुगर है तो आप इसे बिल्कुल भी स्किप कर दीजिए, आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। नहीं हो सकता है कि आपकी शुगर बढ़ जाए, इसलिए बिल्कुल भी शुगर पेशेंट जो भी हैं वो शहद ना डालें, ये स्वादानुसार है। शहद में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के गुण पाए जाते हैं और कफ रिलीज़ करता है शहद और वज़न घटाने में सहायक होता है। ये सभी पांचों इंग्रेडिएंट्स ले सक लेके और आप इसमें यानी कि जीरा हो गया, तेज़पत्ता हो गया, अदरक हो गई और नींबू हो गया और शहद, ये पांच चीज़ें हमको इसमें लेनी है। आप एक तेज़ पत्ता ले सकते हैं, एक से दो तेज़ पत्ता लें, एक चम्मच जीरा लें और आप आधा या एक नींबू का रस और लगभग इतने इंच, इतनी इतनी बड़े अदरक का टुकड़े को आप घिस लीजिए। ये सभी मिला के और गरम करना है, बॉयल करना है, नींबू लास्ट में डालना है, नींबू और शहद, तेज़पत्ता, जीरा और अदरक, इनको तीनों को कूट के या फिर रात में भिगो के, अदरक तो सुबह अर्ली मॉर्निंग जब बनाने लगे प्रोसेस में लें तब अदरक आप किस के डालें या कूट के डालें। और जीरा को और तेज़ पत्ते को आप रात में भिगो के भी रख सकते हैं, लेकिन अगर आप रात में भिगोना नहीं चाहते हैं या भूल जाते हैं तो आप अर्ली मॉर्निंग भी उसको आधे घंटे पहले, एक घंटे पहले भिगो दें और उसके बाद आप चाय बना लें उसकी। पानी लगभग हमें इतना लेना है कि जैसे एक गिलास अगर हमने पानी लिया है तो वो बॉयल होके हमारा लगभग आधे गिलास बचे, आधे गिलास से थोड़ी ज़्यादा भी बचे तो कोई इशू नहीं है, लेकिन आप उसको आधे गिलास तक बचा के रखें। और अगर आप ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हैं तो इसका पानी अगर आप दोपहर तक रखते हैं ना तो जैसे खमीर उठता है ना वैसा हो जाता है, तो आप जब भी आप पिएँ तो ताज़ा बना के पिएँ, वो ज़्यादा बेहतर है। तो इसको हमको तीनों को बॉयल कर लेना है। बॉयल करने के बाद छान लें। छानने के बाद में इसमें एक चम्मच शहद या स्वादानुसार शहद और एक या आधा नींबू इसमें आप डाल के इसको जैसे हम चाय पीते हैं वैसे ही सिप सिप करके पीना है। याद रखें इसे सुबह खाली पेट लेना है और खाली पेट लेने के बाद यानी कि इस चाय को पीने के बाद लगभग आधे से एक घंटे तक आपको कुछ भी नहीं कर खाना है, यानी कि ब्रेकफास्ट नहीं करना है। इसका जब एक घंटे का टाइमिंग पूरा हो जाए उसके बाद ही आप इसमें ब्रेकफास्ट करें और या कुछ भी जो भी आपको खाना है वो आप खा सकते हैं एक घंटे बाद में। पानी की मात्रा ज़्यादा पिएँ, अगर आप weight loss करना चाहते हैं तो पानी ज़्यादा इनटेक करें और ऐसा भी नहीं कि बहुत ज़्यादा करें, लेकिन फिर भी दिन में तीन से चार लीटर, पाँच लीटर पानी अपने वज़न के अनुसार पिएं। अगर किसी का वज़न ज़्यादा नहीं है, सिर्फ पेट निकला हुआ है, तो आप पेट में ये tea पी सकते हैं। दिन में दो बार, तीन बार, खाना खाने के आधे घंटे बाद भी इसे पी सकते हैं, रात में सोने के पहले ले सकते हैं। आप इसे अपनी सुविधा अनुसार जितने बार पीना चाहें उतने बार आप पी सकते हैं और अपना वज़न देखिएगा, क्विक जादू होता है इसमें, जादू। <laughs> मेरा जो ये फेस दिख रहा है, मेरी पुरानी वीडियो कभी उठा के देखो ना तो ऐसा है। मेरी दो प्रेगनेंसियाँ बैक टू बैक हुई और मुझे वज़न घटाने का टाइम नहीं मिला। उसके बाद मुझे दो तीन ऑपरेशन और हो गए, जिसके कारण मुझे तो weight loss करने का बिल्कुल भी मौका नहीं मिला था। सिर्फ मैं यही पी पी के अपना वज़न <laughs> घटाई हूँ। तो आप भी इससे लीजिए और अपना वज़न घटाइए और जादू देखिए, और आपको फ़ायदा करता है तो आप अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें, उन्हें भी बताएं और उनका भी वज़न घटाने में मदद करें। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप लोग को अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करो, शेयर करें। Thanks for watching ziva with mom com channel.